Hello friends, welcome to Munmun ki Rasoi. आज मैं आपसे शेयर करूंगी एक ही बैटर से पांच पांच रेसिपियाँ। जी हाँ, तो फटाफट से पहले हम इस इडली के बैटर से बनाते हैं इडली। तो इडली बनाने के लिए यहाँ पे इसमें नमक डालेंगे और फटाफट से इसको फटाफट से इसको बना लेंगे। जी हाँ, आज का वीडियो पसंद आए तो like share subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। अभी देखिए इडली हमारी बन के रेडी हो गई है, देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है। चलिए आइए दूसरी डिश बनाते हैं। इसी से बनाएंगे हम डोसा। तो सबसे पहले बैटर को डालेंगे एक चम्मच बेसन और नमक डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद और बैटर ऊपर से डाल देंगे। तो ये ये लीजिए हमारा एक बाउल रेडी हो गया है यहाँ पे। अब डोसा बनाने की तैयारी शुरू करते हैं। आप डोसा, पनीर डोसा, आलू डोसा, मसाला डोसा, कोई भी डोसा बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिंपल सा डोसा बना रही हूँ, यानी कि मसाला डोसा बना रही हूँ। तो यहाँ पे फटाफट से बना लेंगे। अभी आप देखिए यहाँ पे फैलाने के बाद मैंने इसमें अच्छे से ऑयल लगा दिया है और हाई फ्लेम पे इसको एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी सेक लेंगे। तो अभी देखिए दो एक से दो मिनट में ये अच्छे से सिक जाते हैं और बस इसको नाइफ़ से हम कट करेंगे और इसको कोन का आकार देंगे। जी हाँ, डोसा आज मैं कोन की तरह बना रही हूँ और ये डोसा खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। कुछ अलग कभी ना कभी ट्राई ज़रूर करना चाहिए। तो ये लीजिए हमारा डोसा बन के रेडी है। चलिए मैं आपसे अब शेयर करने जा रही हूँ तीसरी रेसिपी। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने बैटर ले लिया है। बैटर को अच्छे से इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद तवे पे फैला लेंगे। आप तवे पे बना सकते हैं, पैन पे बना सकते हैं, जिस पे आप बनाना चाहें। बस यहाँ पे जब तक वो कुक हो रहा है, आइए Pizza सॉस बनाते हैं। तो उसके लिए केचप, चिली सॉस और Pizza सीजनिंग और चिली सॉस मतलब चिली फ्लेक्स यहाँ पे लेकर डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये लीजिए हमारा होममेड Pizza यानी कि इंस्टेंट Pizza सॉस रेडी हो गया है। तो फटाफट से अब देखिए यहाँ पे ये सिक गया है एक तरफ, दूसरी तरफ भी हम सेक लेंगे इसको। और अब देखिए दोनों तरफ ये सिक गया है। बस इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेंगे डोसा। अभी ये हमारा बेस रेडी हो गया डोसे, मतलब किसका, Pizza का। जी हाँ, पिज़्ज़े का डोसा <laughs> रेडी हो गया है। तो यहाँ पे आप फोक कर देंगे। बस यहाँ पे आप चाहें तो करें, अदरवाइज़ इसमें खुद भी छेद है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। Pizza सॉस अच्छे से फैलाने के बाद हम यहाँ पे डाल देंगे चीज़। चीज़ डालने के बाद जो आपके पास घर में इजी सब्जियां हों, अवेलेबल हों, वो आप डाल दीजिए और इसको अच्छे से फैला दीजिए। तो अभी देखिए मैंने यहाँ पे प्रेस कर दिया है। प्रेस करने के बाद अच्छे से फैला दिया है। और यहाँ पे Pizza सीजनिंग डालेंगे, सॉस डालेंगे और ऊपर से चीज़ लगा देंगे। बस ये लीजिए हमारा Pizza हमारा एकदम परफेक्ट रेडी हो गया। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे नीचे ऑल हल्का सा ऑयल लगाएंगे जिससे ये बेस हमारा जो है क्रिस्पी हो जाए। और ये लीजिए दो मिनट में ये हमारा Pizza Dosa Pizza रेडी हो गया। बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना था। आप अपने घर में एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, यकीनन आपके बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। मैं आपको दिखाऊं कितना ज़्यादा चीज़ी है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था, तो मस्ट बी ट्राई।
बीच एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी है। तो चलिए आइए मैं अब आपको दिखाती हूँ तीसरी रेसिपी। तो यहाँ पे बस इसमें डालेंगे हम अपना बैटर। बैटर डालने के बाद जो भी आपके घर में सब्जियाँ अवेलेबल हों उस सब्जियों को आप डाल दीजिए। और ये बन रहा है Utpam. तो बस अच्छे से सब्जियाँ फैलाने के बाद इसको हम ढक देंगे। अनार मैंने ऊपर से डाला है जैसे देखने में थोड़ा और टेम्पटिंग लगने लगे। और बस दो मिनट में ये अच्छे से कुक हो जाते हैं। तो ये लीजिए हमारा बन के रेडी है। अभी हम निकाल लेंगे और इसको करिए सर्व चटनी और किसके साथ <laughs> जिसके साथ आपको सर्व करना है उसके साथ सर्व करिए। यहाँ पे मैंने बना लिया है, यहाँ पे बनाने जा रहे Utpam. तो जो आपके पास सब्जियाँ हों घर में वो सारी सब्जियाँ डाल दीजिए। Pizza सीजनिंग, चिली फ्लेक्स डाल दीजिए। आप चिली फ्लेक्स ना डालना चाहें तो हरा मिर्च भी कट करके यहाँ पे डाल सकते हैं। और बस अप्पे मेकर को हम अच्छे से ग्रीस करेंगे। ग्रीस करने के बाद बैटर हम सारा डाल देंगे। बैटर डालने के बाद इसको ढक देंगे। ढकने के बाद हम कम से कम दो मिनट अच्छे से कुक करेंगे लो मीडियम फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे इसको मत कुक करिएगा। और बस ये लीजिए हमारा अप्पे बन के रेडी है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। आप भी अपने घर में ये पांचों रेसिपियाँ ट्राई करिए, बहुत ही अच्छी लगती है। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए okay, bye bye and enjoy and take care and try this recipe.